Welcome back dear friends to my YouTube channel. आप सभी का स्वागत है दोबारा से। टॉपिक है वीडियो का कि जब आपका Mood Kharab Ho To Kya Karen. बहुत बड़ा सवाल है, राइट। मेरा नाम है Sunil Chaudhary, मैं हूं एक Digital Success Coach. मेरा नाम है Sunil Chaudhary, मैं हूं एक Digital Success Coach. इस वीडियो में बात करने वाला हूं कि जब Mood Kharab हो तो क्या-क्या किया जा सकता है मूड को मस्त करने के लिए दोबारा से, राइट। तो सबसे पहले तो दोस्तों मैं आपको एक बढ़िया सी सलाह देना चाहता हूं कि मूड ख़राब होना ही नहीं चाहिए। किस वजह से मूड ख़राब हुआ है उस वजह के ऊपर भी काम कर सकते हैं, और दुनिया में किसी से भी कोई भी उम्मीद मत रखिए तो आप हमेशा खुश रहेंगे। जो मिला है उसके लिए धन्यवाद कर दीजिए और जो मिलने वाला है उसके लिए खुश रहिए, आपका कभी भी मूड ख़राब नहीं होगा, राइट। चलिए, फिर भी मूड ख़राब हो जाता है तो क्या करेंगे, राइट। तो नंबर वन पे चलते हैं भैया कि recognise and accept your feelings. सबसे ज़रूरी तो यह है कि मूड ख़राब होता है, इसे स्वीकार कर लो। ठीक है यार, हो जाता है मूड ख़राब, हो जाता है मूड ख़राब, it's okay. तो अपनी भावनाओं को स्वीकार कीजिए कि ऐसा होता है। Number two, take care of your physical health. Exercise कीजिए। जब भी मूड ख़राब हो एक्सरसाइज कीजिए। अगर आप हेल्दी रहेंगे, आपका बॉडी एकदम टाइट रहेगा, तो आपका मूड कम से कम ख़राब होने वाला है। That is my experience. मैं कोई ज्ञान नहीं दे रहा हूँ, मेरा एक्सपीरियंस है, वो मैं आपके साथ शेयर करने वाला हूँ। जब आपका मूड ख़राब हो तो अपनी टेंशन किसी और को देने के लिए आप जा सकते हो, बट यहाँ पे ध्यान रखने वाली बात दोस्तों ये है कि आज के ज़माने में ज़्यादातर लोग आपकी वीकनेस का फ़ायदा उठाते हैं, और ऐसा आदमी मिलना बड़ा मुश्किल है। जिसको भी आप बहुत अपना क्लोज़ फ्रेंड समझते हैं वो भी आपकी कमज़ोरी का फ़ायदा उठा सकता है और आपके मूड को और ज़्यादा ख़राब कर सकता है। तो बिल्कुल ज़्यादा कोई भरोसेमंद आदमी हो तो ही किसी के पास जाएँ और अपना उसके ऊपर निकाल दें। परंतु अगर ऐसा नहीं है, आपको अगर एक परसेंट भी डाउट है कि कोई बंदा मेरा बिल्कुल खासम खास नहीं है जिसको मैं अपनी वीकनेस या मूड ख़राब बताऊं, तो मत बताना। ये तीसरा वाला पॉइंट बड़ा संभल के यूज़ करना है। ये वाला पॉइंट मेरा फेवरेट है। जब भी मेरा मूड ख़राब होता है तो मेरा तो सबसे बढ़िया आइडिया है, मैं जाता हूँ खाने। हाई क्वालिटी का फूड खाने से मेरा जो टेंशन है ख़त्म हो जाता है। अब तो टेंशन वैसे होता ही नहीं है, राइट। बट मैं जाता हूँ फिर खाना खाने, मेरी फेवरेट डिशेज़ हैं जितनी भी, वहाँ चला जाता हूँ मैं, अपनी फेवरेट डिश खाता हूँ, मेरा मूड जो है एकदम टनाटन हो जाता है। और एक दूसरी एक्टिविटी मैं करता हूँ, मैं जाता हूँ लॉन्ग राइड पर। लॉन्ग राइड पर निकल जाता हूँ मस्त, और टेंशन मेरी ख़त्म हो जाती है। तो फेवरेट एक्टिविटीज़ आपकी कुछ भी हो सकती हैं, listening to music, dancing, eating food और व्हाटएवर, कर डालो और मूड अपना ठीक कर डालो, राइट। उसके बाद अपना ख्याल ज़रूर रखें, अपना ख्याल रखिए, क्योंकि आपसे ज़्यादा इम्पोर्टेंट इस दुनिया में कोई है नहीं भाई। अगर आपने अपना ख्याल नहीं रखा तो आप इस दुनिया में किसी का भी ख्याल नहीं रख सकते, ओके। उसके बाद है अवॉइड आइसोलेटिंग योरसेल्फ। इसका मतलब है ज़्यादा देर तक अपने आप को अकेला ना करें।
अब मान के चलिए कि भैया मैं तो एक डिजिटल कोच हूँ या फ्रीलांसर हूँ, डिजिटल बंदा हूँ, एक उदाहरण के लिए मैं तो इस कमरे में अकेला बैठा रहता हूँ, दिन दिन भर रात भर अकेला बैठा रहता हूँ। इसको अकेला होना नहीं कहते, इसको कहते हैं काम करना पूरे फोकस के साथ। जब भी मुझे टाइम मिलता है तो मैं पब्लिक प्लेसेस में जाता हूँ, वाटर पार्क में चला जाता हूँ, ऐसी जगह पर जाता हूँ जहाँ बहुत सारे लोग हैं, मस्त गप्पे भी लड़ाता हूँ अनजान लोगों के साथ, राइट। तो अनजान लोगों के साथ आप गप्पे लड़ा सकते हो, दोस्तों के साथ गप्पे लड़ा सकते हो, गप्पे लड़ा सकते हो। फोकस कीजिए, राइट। ज़रूरी नहीं कि आप उनको अपनी वीकनेस बताओ, अपने गोल्स बताओ, अपना सब कुछ बता डालो, नहीं, just have a gossip, right. Gossip कीजिए मस्त, दस पंद्रह मिनट का गॉसिप किया जा सकता है, हफ्ते में दस पंद्रह मिनट का गॉसिप किया जा सकता है, वो फ़ायदेमंद है। कई बार हमारा मूड ख़राब हो जाता है, एक ऐसा गोल रख लेते हैं हम जो बड़ा अचीवेबल नहीं होता। अब ये तो भाई भगवान डिसाइड करेगा कि गोल अचीवेबल है या नहीं है, आप थोड़ी डिसाइड कर सकते हो, कोई डिसाइड नहीं कर सकता, ये बहुत बड़ी बेवकूफ़ी वाली बात है। बट मैं ये कह सकता हूँ कि मान के चलिए आपने गोल लगाया कि मैं ये काम पर्टिकुलरली पचास संख्या में करना चाहता हूँ, मे बी मैं इस हफ्ते फिफ्टी नए एडमिशन चाहता हूँ, मैं एक डिजिटल कोच हूँ, I want fifty admission this week, but हुए सिर्फ पच्चीस। It's okay यार, it's okay, पच्चीस हुए, thank you God for twenty five students. पाँच भी हुए होते तो थैंक यू था, और एक भी होता तो भी थैंक यू, और एक भी नहीं हुआ, भैया भगवान जी आपको पता है मेरे लिए क्या बेहतर है, whatever you have done is for me, I am really thankful for you. समझ रहे हैं आप? सो गोल्स बनाइए, भर भर के बनाइए, पर जितना अचीव हो रहा है उसके लिए थैंक यू बोलिए, राइट। जो होता है अच्छे के लिए होता है। आफ्टर दैट अगला जो टिप है मूड को ठीक करने के लिए, expose yourself to positivity. Positivity मतलब आपके पास जो बुक्स होती हैं भाई, इन बुक्स को आप पढ़िए, ये the magic of big thinking, right. उसके बाद है रिच डैड पुअर डैड, ऐसी बुक्स को आप पढ़िए, यहाँ से आपको पॉजिटिविटी बहुत सारी मिलने वाली है। पॉजिटिव लोगों के साथ रहिए। अब आप कहेंगे यार हम कैसे रहेंगे पॉजिटिव लोगों के साथ, तो भैया रॉबिन शर्मा का वीडियो सुनिए, मेरा वीडियो सुनिए, हिमेश मदान का वीडियो सुनिए, संदीप माहेश्वरी का वीडियो सुनिए, विवेक बिंद्रा का सुनिए, टॉनी रॉबिन्स का सुनिए, टॉम जिगलर का सुनिए। And there are so many people in the world. बहुत सारे मोटिवेशनल स्पीकर्स हैं, बहुत सारे यूट्यूब चैनल हैं जहाँ से आपको मोटिवेशन पाँच मिनट में मिल जाता है, ओनली फाइव मिनट्स, राइट। अगले पॉइंट पर बढ़ते हैं, उसके बाद है प्रैक्टिस ग्रेटिट्यूड। बहुत ही पावरफुल टिप है ये। इसका मतलब है कि जो भी हमें मिला है उसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद करना है प्रभु को, इस नेचर को, everything. Be grateful. I am really grateful कि आपने मेरा ये वीडियो देखा। मैं आपका और ज़्यादा ग्रेटफुल हो जाऊंगा अगर आप लाइक बटन पर क्लिक कर देते हैं, right. Thank you very much. So grateful, आपको हर चीज़ का धन्यवाद करना है जो आपके जीवन में अच्छी है। फिर देखिए कि जीवन में और ज़्यादा अच्छी अच्छी चीज़ें होने लगेंगी।
सीक्रेट है ये। अगर आप अच्छी अच्छी चीज़ों का धन्यवाद करेंगे तो और अच्छी अच्छी चीज़ें आपकी लाइफ में आने लगेंगी। बट अगर आप अपनी लाइफ में जो प्रॉब्लम्स हैं उनके लिए गुस्सा करेंगे तो और ज़्यादा प्रॉब्लम्स आपकी लाइफ में होने लगेंगी और और ज़्यादा गुस्सा करेंगे आप। क्या करना चाहते हैं आप डिसाइड कीजिए। लास्ट, अगर कोई वास्तव में मूड ख़राब है, ठीक नहीं हो रहा, तो भाई प्रोफेशनल हेल्प भी ले सकते हो, राइट। और मैं तो ये कहता हूँ कि जब आप ये डिसाइड कर सकते हो कि मेरा मूड बहुत ख़राब है और मुझे प्रोफेशनल हेल्प लेनी चाहिए, इसका मतलब आप ऑलरेडी अपने कंट्रोल में हो और it's a very good sign, right. Professional को मिलना सिर्फ एक फॉर्मेलिटी रह जाती है। अब मैं लास्ट में आपको एक भयंकर टिप देना चाहता हूँ कि अगर मूड ख़राब हो तो क्या करना चाहिए और मैं आजकल क्या करता हूँ। जब मेरा आजकल मूड ख़राब होता है, आज तारीख है 8 जून 2023, आजकल यानी पिछले 2-3 महीने और अगले 2-3 महीने में जब मेरा मूड ख़राब होता है आजकल, तो मैं कंटेंट बनाता हूँ। इससे मुझे बड़ी राहत मिलती है, मुझे लगता है कि मैंने कुछ किया है और मेरा मूड फ्रेश होता है। मुझे सबसे बड़ा मूड ख़राब मेरा तब होता है जब मैं काम नहीं करता हूँ। अगर आपके साथ भी ऐसी सिचुएशन है तो प्लीज़ कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। मेरा मूड ख़राब सिर्फ एक वजह से होता है जब मैं काम नहीं करता हूँ, राइट। तो मैं फटाफट से काम करने लगता हूँ, मेरा मूड ठीक हो जाता है। Thank you very much for watching this video. नमस्कार, जय हिंद, जय भारत।